पिछले कुछ टाइम से अगर आपने नोटिस किया हूँ तो इंफिनिक्स ने एक से बढ़कर एक स्मार्टफोन इंडिया के अंदर लॉंच किया है और अभी रिसंटी तो इन्हों ने कमाल कर दिया बजट सेग्मेंट के अंदर एक फोन निकाला है वो भी इतने जबरतास फीचर के साथ शे अजार से कम के बजट में इससे बेस्ट स्मार्टफोन आपको पूरे मार्केट में नहीं मिलेगा यह हैं इन्फिनिक्स का स्मार्ट 8 HD जो आज ओफिशल इंडिया के अंदर लॉंच हो चुका है इस फोन को मैं पिछले एक वीक से यूस कर रहा हूँ आज इस वीटियो में डीटियल में बात करते हैं कि इस फोन में ऐसे क्या खास फीचर मिलते हैं और एक TPU केस अलग से आपको कुछ खरीदने की ज़रूत नहीं है आप सीधी में डिवाइस पर आ जाते हैं सबसे बने बात करते हैं इसके बिल्ट और डिजाइन से तो एक चीज़ तो मानने पड़ेगी फोन के जो लुक्स हैं बहुत ही ज़ादा अच्छे हैं कई सी भी आपको सस्ता फोन फील नहीं होगा पीछी की तरफ काफी डिफरेंट से टेक्चर के साथ में काफी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक बैक देखने को मिलता है मैट फिनिस के साथ में आता है के साथ आपको सिक्यूरिटी के लिए साइड माउंटेड फिंगरपेंट सैंसर भी दिया गया है जो कि काफी फास्ट और काफी अच्छी से काम कर रहा है इतना इने चार्जिंग के लिए आपको टाइप सी पोर्ड भी देखने को मिलता है और काफी अच्छा लगता है जब आप फोन को अनलोग करते हो बैटरी को चार्ज करते हो या फिर बैटरी फूल चार्ज हो जाती है या फिर बैक्गराउंड कोल करते टाइम काफी कूल एनिमेशन यह आपको शो करता है प्राइस के अकोड़िंग जहां पर यह फिचर आपको 10-12,000 के फोन में मिल रहा था या पर सिर्फ आपको 6,000 के फोन में देखने को मिल रहा है बारकिन डिस्पली के अगर बात करें तो आउटडोर विजिबिटी आपको अच्छी कासी देखने को मिल जाएगी इसके अलाब फोन के जो बेजिल से वो भी काफी मिनिमल से है 720p डिस्पली होने की अकोडिंग जो क्वालिटी है वो आपको काफी बढ़िया देखने को मिलेगी colors काफी अच्छे देखने को मिलते हैं details काफी अच्छे देखने को मिलेगी अब अगर बात करें इस phone के software की ये phone out of the box Android 13 के साथ में आता है जो कि Infinix के custom UI XOS 13.0 पर base है software को लेकर मैं सिर्फ इतना बोलूँगा के software काफी अच्छा है, stable है कोई bugs वगरा देखने को नहीं मिले 90Hz के refresh rate के साथ में display काफी smooth feel होता है अब अगर सिंदे performance की बात करें तो इस phone के अंदर आपको मिलता है Uni SoC chipset T606 जो की इस price point के वोड़े एक काफी decent processor में बोलूँगा octa-core processor है जितने भी normal task आपके होते है ये processor आपको बहुत ही आराम से करवा देगा LPDDR4X RAM और EMCC का storage आपको देखने को मिलता है अब ये जो phone है बेसिकली उन users को target करता है जिनका usage काफी ज़्यादा normal है जैसे YouTube हो गया, Facebook हो गया, Instagram हो गया, WhatsApp हो गया ये जो basic task होते हैं ये आपको बहुत ही अच्छे से करवा देगा वहाँ पर कहीं भी नहीं अटकेगा हाँ slow storage होने की विज़े से जो app opening है वो भले ही यहाँ पर slow है लेकिन RAM management इसका काफी अच्छा है एक बार गर आपने app को open कर लिया तो काफी लंबे time तक वो आपकी RAM में रहता है बात करें gaming की तो heavy games की तो नहीं बहुत सकता है लेकिन आज जितें भी basic games होते हैं वहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होगा बैटरी के अंदर यहाँ पर आपको 5000 में इसकी बैटरी इस phone के साथ में मिलती है साथ इसाथ 10 वोट का charger भी आपको मिलता है बैटरी बैकप की अगर मैं बात करूँ तो एक से रिट दिन का बैटरी बैकप यह आपको आराम से निकाल के देगा नेटवक रिशेप्शन की बात करें तो यह एक 4G डिवाइस है डूल वोल्टी को सपोर्ट करता है वाइफाई के डूल बैंड सपोर्ट करता है सिंगल माइक दिया लेकिन कौन क्वालिटी आपको काफी एच्छी देखने को मिलते है रही बात कॉल रिकोर्डिंग की तो उनका खुद का नेटिव डाइलर आपको मिलता है तो किसी के भी बिना बताए आप कॉल रिकोर्डिंग कर सकते हो सिम स्लूट यहां पर ऐसा दिया है कि दो सिम के साथ में आप एक मैमरी गार्ड का भी यहां पर यूज कर सकते हो अब बात करते हैं इस फोन के कैमरा आज के लिकिन उससे पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसना रहाए दे वीडियो के लाइक कर देना और नीचे एक छोटा सा कॉमेंट कर देना ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तो पहुंच सके अब कैमरा के अंदर पीछे की तरफ में सेंसर 13 मेगापिक्सल का है जिससे अगर डे टाइम में फोटो लेते हो तो डीटेस आपको अच्छे देखने को मिलेंगे इसका जो light control है वो भी काफी अच्छा है और portrait shots भी मैंने लेकर देखे थे वहाँ पर भी आपको काफी अच्छे results देखने को मिलते हैं अगर बात करें low light photography की तो details वगरें जो है वो आपको इतने अच्छे नहीं मिलते यकिन skin tones और colors को काफी अच्छे से manage कर लेता है अब अगर selfie की बात करें तो यह पहला ऐसा phone है जहापर आपको 8 megapixel का selfie camera दिया है जिसके तुरू काफी अच्छे selfie shot आप इस camera के साथ में ले पाएंगे skin tones काफी अच्छे होते हैं, colors काफी अच्छे होते हैं इतनी camera sample में ने इस camera के दुरू शूट किये, उनका जो Google Drive का link के नीचे description में दे दूँगा आप कुछ जाकर वहां से जाकर check out कर सकते हो अब लाश्ट में बात करते हैं कि phone कैसा है लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए अगर आप अपने घर के अंदर को स्मार्टफून लेना चाहते हो तो इससे बेस्ट डिवाइस आपको पूरे मार्केट में नहीं मिलेगा फोन आपको पहले नजर के अंदर पसंद आ जाएगा तो आग बंद करके आप इस phone के साथ में जा सकते हो इसका जो बेस्ट बाइल निंक है निचो वीडियो के डिसक्रिप्शन में देदूँगा वहाँ से जाकर चेक आउट कर देना बागी मैं मिलता हूँ आप से किसी नेक्स वीडियो में किसी ने टोपिक के साथ तब तक के लिए जय हिन जय बारत